जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब लोग। आज मैं जो आपके सामने वैकेंसी लेके आया वो NAL में। सो वीडियो को स्किप मत करिए दोस्तों, पूरा देखिए। और मैं आपको वीडियो के बीच-बीच में ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिससे कि आपको जॉब सिलेक्शन में ईजी हो जाए दोस्तों प्रोसेस। और दोस्तों आज हमारे चैनल को दो महीने पूरे हो गए इस चैनल को, सो आप सभी के प्यार के लिए thank you और धन्यवाद दोस्तों। और ऐसे प्यार बनाते रहिए दोस्तों। जो आज की वैकेंसी के बारे में बात कर लेते हैं, आज जो वैकेंसी है दोस्तों NAL में निकल कर आ रही है, नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी में दोस्तों। सो इसमें BE BTech वाले, डिप्लोमा वाले एलिजिबल है। इसमें और बहुत सी बातें हैं दोस्तों जो आपको वीडियो के बीच बीच में पता चलेंगी, सो स्किप मत करिए दोस्तों। और इसमें अप्लाई कैसे करना है वो भी बताया दोस्तों। सो इसमें कोई भी फीस नहीं है दोस्तों, आपको नहीं पे करनी है। और इसमें सभी तरह के ब्रांचेस एलिजिबल है दोस्तों। सो वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों। और वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल में सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए दोस्तों, जिससे कि आपको बहुत इन्फॉर्मेशन वीडियोस मिलते रहे। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, और जिससे कि आपको बहुत सारे वैकेंसीज दिन में पोस्ट करते रहता हूँ वहाँ पर, सो आपको मिल जाएंगे दोस्तों। और आप बेल आइकन भी दबा लीजिए दोस्तों, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो शुरू बिना किसी देरी के साथ। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, आज जो मैंने वो वैकेंसी बता रहा हूँ उसका मैंने पीडीएफ ओपन कर लिया है। इसके लिंक भी कहाँ मिलेगी मैं बताऊंगा दोस्तों वीडियो के आखिर में या बीच में बता दूंगा। सो वीडियो पूरा देखिए। इसके उससे पहले आप वीडियो में जो नोटिफिकेशन वो रीड करूँगा वो अच्छे से देखिए। सो दोस्तों जो वैकेंसी निकल कर आ रही है आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज़ में वैकेंसी निकल कर आ रही है दोस्तों। इसमें अप्लाई कैसे कर, कौन कौन कर सकते हैं मैं अभी बताऊंगा दोस्तों। सो आप पूरा देखिए, मैं नहीं चाहता आपका कोई लॉस हो, इसलिए आप स्किप मत करिए। और आपको रीड करके थोड़े बहुत पॉइंट्स नहीं समझेंगे, सो मैं बता देता हूँ ईजीली में इन शॉर्ट वीडियो में। सो आप पहली जो वैकेंसी देख पा रहे होंगे दोस्तों वो है डिप्लोमा वालों के लिए दोस्तों। फर्स्ट जो वैकेंसी आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, एसेंशियल क्वालिफिकेशन फर्स्ट जो वैकेंसी निकल कर आ रही है उसमें टेन पोस्ट है दोस्तों। सो इसमें क्वालिफिकेशन क्या क्या मांगा गया है, डिप्लोमा आप किसी भी ब्रांच से हो, एनी ब्रांच से आप डिप्लोमा किए होंगे फिर भी आप इसमें अप्लाई हैं। और BSc in physics, chemistry, computer science and electronics BCA from recognise university और university with a minimum fifty percent and above, आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट होने चाहिए। और आप यूनिवर्स अच्छे यूनिवर्सिटी से होने चाहिए, रिकॉग्नाइज। रिकॉग्नाइज मतलब ओपन यूनिवर्सिटी नहीं होनी चाहिए, आपका फुल टाइम कोर्स होना चाहिए, फुल टाइम कोर्स, तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। स्टाइफंड, ये स्टाइफंड भी प्रोवाइड कर रहे हैं दोस्तों। इनका वन ईयर का ड्यूरेशन रहेगा, सिक्स थाउजेंड पर मंथ का स्टाइफंड प्रोवाइड कर रहे हैं। सेकंड जो वैकेंसी है दोस्तों उसके लिए थर्टी पोस्ट है।
इसमें अप्लाई कैसे करना है मैंने वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आगे, सो स्किप मत करिए दोस्तों, डोंट स्किप. आपको अगर कुछ अप्लाई कैसे करना है जानना होगा तो सो बीच में मैं बताऊंगा थोड़े थोड़े पॉइंट्स। सो पोस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, essential qualification B E B Tech in mechanical production aerospace E N C and E double E computer science chemical metallurgy civil engineer M S C in physics chemistry computer science information science electronics polymer science and material and M C A और equivalent from recognise university university with minimum fifty percent. इसमें भी आपको फिफ्टी परसेंट चाहिए। जो जो मैंने ब्रांच पढ़े दोस्तों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों दोस्तों आपको स्टाइपेंड जो प्रोवाइड किया जाएगा वो नाइन थाउजेंड पर मंथ का है और ड्यूरेशन वन ईयर की रहेगी दोस्तों। इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं मैं बताऊंगा दोस्तों। सो देखिए इसमें टू थाउजेंड एटीन से लेके two thousand twenty twenty two तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। उनका फिफ्टी परसेंट मिनिमम होने चाहिए थ्रू आउट द उनका जो है टेंथ ट्वेल्थ और डिग्री में और डिप्लोमा में उनके होने चाहिए। आप इसमें उन्होंने बात एप्लीकेशन आपको अटैच करनी है दोस्तों। एप्लीकेशन में क्या क्या होना चाहिए दोस्तों, आपको आपका जो ये फॉर्म दिया है इन्होंने फॉर्म फिल करना है। आप जैसे कि देख पा रहे फॉर्म में क्या मांगा गया है, एडवर्टाइजमेंट नंबर, पोस्ट, जो पोस्ट कोड है दोस्तों, पोस्ट कोड यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, यहाँ पर देख पा रहे होंगे एस टी पी, उधर आप जिसमें एलिजिबल वो डाल दीजिए, S T P zero two, S T P zero one डाल दीजिए। नेम डाल दीजिए दोस्तों, कैपिटल लेटर में भरना, सेक्स है दोस्तों, फिर father name, nationality, present postal address आपको डालना है, परमानेंट एड्रेस डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है आपको डालना है। और दोस्तों मेन बात, एप्लीकेशन कब क्लोज हो रही है, फोर्टीन फेब से पहले, फोर्टीन फेब 2022 से पहले क्लोज हो जाएगा, तो उससे पहले ज़रूर भर दीजिए। अपने एजुकेशनल डाल दीजिए, कास्ट डाल दीजिए दोस्तों। और आप पर्टिकुलर क्लोज आप कौन से, आप अगर एन एल से किसी जानते होंगे तो डाल दीजिए दोस्तों। फिर आपको ये इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। सो, दोस्तों इसमें एस सी एस टी वालों को प्रेफरेंस दिया है दोस्तों, शेड्यूल्स का ना शेड्यूल्स ट्राइब वालों को ज़्यादा दिए, पर आप इसमें ओ बी सी हो तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ओपन वाले हो तो फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने में क्या जा रहा है दोस्तों, क्या पता अपना लग भी जाए। सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपको क्या क्या होना चाहिए दोस्तों, आपके एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या होना चाहिए, जैसे कि आप देख पा रहे देख पा रहे होंगे, application should to send enclosing the following documents. आपको डॉक्यूमेंट भेजने हैं दोस्तों। Biodata with complete postal address, email and contact number आपको डालना है। Self attach photo copies of S S C S S C L marksheet, tenth की मार्कशीट डालना है दोस्तों, उसमें डालना है दोस्तों। फिर ट्वेल्थ की, फिर डिग्री की, डिप्लोमा की आपको डालना है marksheet, attach copy, self attach photo copy of eligibility of copy of digitally signed caste certificate having R D number, आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट डालना है दोस्तों। आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपको पोस्टल एड्रेस भी दिया है दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे होंगे दोस्तों, पोस्टल एड्रेस भी दे रहा हूँ, दे पाए, दे है उन्होंने, और उन्होंने वेबसाइट भी दिया है दोस्तों, आप जाकर चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पर ऑफिशियल उनका नोटिफिकेशन भी है। सो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा दोस्तों, और शायद उससे अच्छा मैं आपके ये लिंक टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा दोस्तों, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और अप्लाई ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।